So hey guys, this is Vaibhav, currently a first year MBBS student at VMMC and Safdarjung hospital Delhi. इस video में revision strategy को लेके बात कर रहे होंगे। पूरा एंड टू एंड तुम्हें सॉल्यूशन दूंगा, किस तरह से तुम्हें कैसे कैसे तरीके से revision करना है। बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं, let's begin. तो सबसे पहले मैं Basic strategy बताऊंगा जिस तरह से तुम्हें revision करना है सभी सब्जेक्ट्स के लिए। इसके बाद फिर इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स की बात करेंगे, उनको किस किस तरह से रिवाइज करना है, ठीक है। तो शुरू करते हैं Basic strategy से। अब Basic strategy में क्या है, तुम्हें चार कंपोनेंट्स में revision करना है। सबसे पहला होगा तुम्हारा Daily revision, दूसरा होगा तुम्हारा Active recall, तीसरा होगा तुम्हारा Passive recall और चौथा होगा तुम्हारा Test, ठीक है। अब एक एक को ध्यान से समझते हैं। अब Daily revision कैसे करना है, पहले सबसे पहले तो ये देखो कि Daily revision जो है ना, वो तुम्हारा जो चैप्टर करंट में चल रहा है उसके लिए है, ठीक है। अब Daily revision में तुम्हें जो आज पढ़ाया तुम्हें उसे आज ही रिवाइज कर लेना है, ठीक है। इसके बाद जब अगले दिन तुम्हारा लेक्चर शुरू होने वाला है या तुम ऑफलाइन जा रहे हो तो लेक्चर अटेंड करने जा रहे हो, उससे 10-15 मिनट पहले उस चीज़ को वापस से रिवाइज कर लो, ठीक है। इसके बाद तीसरी बार जब अब जब तीसरा लेक्चर होगा तुम्हारा, उससे पहले भी तुम्हें क्या करना है, जो पहला लेक्चर हुआ दूसरा लेक्चर हुआ उन दोनों का रिवाइज कर लिया। तो इस तरह से एक चीज़ को तुम तीन बार तो रिवाइज कर ही रहे हो चैप्टर के चैप्टर के चलते चलते ही, ठीक है। इससे क्या होगा कि इससे तुम्हारा जो ये चीज़ होती है ना कि तुमने लास्ट लेक्चर देख लिया, तुम्हारा चैप्टर खत्म हो गया, इसके बाद जो अब तुम पहला लेक्चर था उसको रिकॉल नहीं कर पा रहे हो कि उसमें क्या पढ़ाया था, उसमें वो वाला मेरे को अब समझ नहीं आ रहा, ये चीज़ तुम्हारी दूर हो जाएगी इससे। और इसी टेक्निक को तुम्हें हर एक सब्जेक्ट के लिए यूज़ करना है, ठीक है। अब दूसरा है Active recall. अब ये चीज़ ऐसी है जिसने बहुत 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 बड़ा डिफरेंस क्रिएट किया था कि मेरी revision किसी दूसरे बंदे की revision से बहुत ज़्यादा इफेक्टिव थी, ठीक है। अब ये एक बहुत मतलब बहुत बड़ा गेम चेंजर था मेरी प्रिपरेशन में। तो इससे क्या है, इससे मैं लास्ट तक काफ़ी ज़्यादा चीज़ें एक साथ रिटेन कर पाया था और यही कारण था कि मैं वहाँ पे एग्ज़ाम में भी अच्छा परफॉर्म कर पाया। अब Active recall में क्या होता है ना कि तुम अपने दिमाग से पहले पूछ रहे हो कि हाँ ये चीज़, जैसे कोई एक टॉपिक लिया, अब उसको तू खुद एक्सप्लेन कर, उसके बाद तुम चेक कर रहे हो कि मैंने सही एक्सप्लेन किया या मैंने कुछ चीज़ छोड़ दी, क्या कुछ चीज़ मेरी रह गई, क्या ऐसी कुछ चीज़ें जो नोट्स में है मैंने नहीं बोली, या ऐसी कुछ चीज़ें जो मैंने गलत बोल दी। इससे क्या हो रहा है, तुम्हारा जो माइंड है वो पहले खुद बोल रहा है और फिर तुम है ना चेक कर रहे हो कि वो सही बोला कि नहीं बोला। तो ये चीज़ है तुम्हारी Active recall. अब पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स में कैसे इसे अप्लाई करना है वो मैं तुम्हें सब्जेक्ट्स के साथ साथ बताऊंगा, ठीक है। इसके बाद आता है Passive recall. अब Passive recall Active recall का बिल्कुल उल्टा है कि अब इसमें तुम क्या कर रहे हो, इसमें तुम पहले पढ़ रहे हो फिर अपने दिमाग से पूछ रहे हो कि हाँ हाँ तुझे याद है ना ये सब, इस तरह से, ठीक है। अब इसकी भी क्या टेक्निक है, किस तरह से तुम्हें रिवाइज करना है वो तुम्हें बत, बाद में बताऊंगा पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स के साथ। इसके बाद चौथी चीज़ है Test. अब Test तो क्या है, जो तुम्हारे रेगुलर Test चल रहे हैं उनसे भी तुम्हारा एक तरह का Active recall वाला revision होता है, ठीक है। तो इसलिए Test भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे तुम्हारी प्रिपरेशन में।
इससे पहले हम पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स के revision पे बढ़ें, तुम में से काफ़ी लोग पूछते रहते हैं कि हमें कौन सी बुक को फॉलो करना चाहिए NEET के लिए। तो इसके लिए मैं तुम्हें रिकमेंड करना चाहूँगा दिशा पब्लिकेशन की ऑब्जेक्टिव NCERT Xtract। अब इसमें पूरा जो NCERT है उसका निचोड़ तुम्हें दिया हुआ है, साथ के साथ तुम्हें क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे प्रैक्टिस करने के लिए। इस बुक के पांच यूनिक फीचर्स हैं। पहला कि ये NCERT का जो न्यू रिड्यूस सिलेबस है उस पर बेस्ड है। दूसरा कि इसमें हर चैप्टर दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। पहले पार्ट में तुम्हें उसका ट्रेंड एनालिसिस, उसके जो नोट्स हैं वो और कुछ टिप्स ट्रिक्स देखने को मिल जाती हैं। और जो दूसरा पार्ट है उसमें उससे रिलेटेड तुम्हें काफ़ी सारे क्वेश्चंस मिल जाते हैं, साथ के साथ तुम्हें PYQs वगैरह भी मिल जाते हैं सॉल्व करने के लिए। तीसरा कि इसमें तुम्हें हर चैप्टर के लिए टिप्स ट्रिक्स और जो टेक्निक्स वाला फीचर है वो देखने को मिलता है। चौथा कि इसमें तुम्हें लास्ट में तीन मॉक पेपर्स भी मिल जाते हैं सॉल्व करने के लिए। और पांचवा कि इसमें टोटल मिला के तुम्हें 4200 प्लस क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। और साथ ही हर क्वेश्चन के साथ तुम्हें ये देखने को मिल जाता है कि वो NCERT के किस पेज से डिराइव्ड है। तो ये कॉम्बो में भी तुम्हें अवेलेबल हो जाती है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तुम जाके चेकआउट कर सकते हो। अब आते हैं Physics के revision पे, ठीक है। तो Physics के revision में सबसे पहले देखते हैं Daily revision कैसे करना है। अब Daily revision बिल्कुल सिंपल है, तुम्हें जो रोज़ के नोट्स बनाने हैं, अब हाँ, अब नोट्स तुम पूछोगे कि नोट्स बनाने होते हैं Physics में कि नहीं, तो मैं रिकमेंड करूंगा तुम्हें नोट्स बना लेने चाहिए, अनलेस और अनटिल तुम्हारे पास बहुत कम टाइम बचा है। तो अगर तुम अभी इस video को देख रहे हो जब ये अपलोड हो रही है तो ऑब्वियसली तुम बना सकते हो नोट्स, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, इसके बाद जो तुमने Daily revision में वही नोट्स को जिस तरह से पहले बताया उस तरह से रिवाइज करना है। उसके बाद आते हैं Active recall पे। अब Active recall में एक बहुत फेमस रूल आता है 147 रूल, ठीक है। अगर तुम मेरे को पहले से जानते होगे तो तुम्हें पता होगा क्या होता है, नहीं पता तो मैं बता देता हूँ क्या होता है। देखो, तुम्हारा जैसे चैप्टर कंप्लीट हुआ, तुम्हें अगले दिन यानी उसके फर्स्ट डे तुम्हें क्या करना है, उसको रिवाइज कर लेना है। इसके बाद अब अगली बार फोर्थ डे पे, अब फोर्थ डे पे तुम्हें वापस से रिवाइज करना है उसको, ठीक है। फिर सेवन्थ डे पे वापस से रिवाइज करना है, ठीक है। अब इसमें तुम्हें रिवाइज क्या करना है, पूरे पूरे जो नोट्स हैं उनको रिवाइज करना है नहीं, तुम्हें Physics में शॉर्ट नोट्स बना लेने हैं। शॉर्ट नोट्स कैसे बनाने हैं, अगर तुम इस पर video चाहते हो मुझे बता देना, मैं उस पर भी video बना दूंगा। वैसे पहले भी मैंने एक video अपलोड की हुई है, तुम उसको जाके चेकआउट कर सकते हो। लेकिन जो शॉर्ट नोट्स तुमने बनाए उसमें तुम्हें फिर उसको रिवाइज करते रहना है, ठीक है, 147 में, ठीक है। और क्योंकि ये Active recall है तो इसमें तुम्हें क्या करना है, तुम्हें लिख लिख के पहले खुद फॉर्मूला लिखना है, उसके बाद अपने जो नोट्स हैं, शॉर्ट नोट्स हैं, उनमें से चेक करना है कि तुमने फॉर्मूला सही लिखा कि गलत लिखा, ठीक है। इसके बाद अब आते हैं Passive recall पे। Passive recall में तुम्हें क्या करना है, अब Passive recall ना तुम ऐसा नहीं है कि तुम ये कह दो कि Active recall जब अच्छा है तो फिर हमें Passive recall करने की क्या ज़रूरत है, Active recall ही करते रहें। नहीं, देखो क्या होगा कि जब तुम्हारे पास बहुत कम टाइम बचा है, मान लो तुम्हारा कल एग्जाम है, या तुम्हारा कोई टेस्ट है, ठीक है, अब उससे पहले अब तुम, तुम्हें पाँच छः चैप्टर हैं जो कि तुम्हें रिवाइज करना है। अब तुम Active recall से करने जाओगे तो तुम्हें काफ़ी टाइम लग जाएगा, ठीक है। अब इसमें टाइम क्या, इस, इस टाइम पे तुम क्या कर सकते हो, इस टाइम पे तुम Passive recall कर सकते हो, यानी कि तुमने क्या किया, तुमने जो अपने शॉर्ट नोट्स बनाए हैं उनको खोला और ऊपर ऊपर से ऊपर से ऊपर से देखते रह गए कि हाँ हाँ ये मेरे को याद है, ये मेरे को याद है, ये मेरे को याद है, इस तरह से, ठीक है। अब इसके बाद टेस्ट, अब टेस्ट में तो ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, तुम अगर टेस्ट दोगे तो तुम्हारा क्या होगा, तुम्हारा जो माइंड है उसको तुम चैलेंज कर रहे हो और उससे तुम्हारे जो कंसेप्ट्स हैं वो तुम्हें कितने आते हैं कितने नहीं आते वो तुम्हें पता चल जाएगा। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना कि मेरा टेस्ट से मतलब वो नहीं है कि सिर्फ तुम्हारे जो कोचिंग के टेस्ट हैं वो, तुम जो क्वेश्चन प्रैक्टिस भी कर रहे हो revision के लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा, कुछ कुछ टाइम के बाद क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करनी है, कुछ थोड़े बहुत क्वेश्चन लिए उनको प्रैक्टिस किया, ठीक है, या फिर तुम इसमें ही पी वाई क्यूज़ को प्रैक्टिस कर सकते हो। तो ऐसे में अपने आप को टेस्ट करना है कि तुम्हें कितना आता है तुम्हें नहीं आता, इससे भी तुम्हारा जो Active recall है वो हो रहा है, ठीक है। तो ये तो हो गया Physics के लिए। अब आते हैं केमिस्ट्री पे, ठीक है। केमिस्ट्री में सबसे पहले बात करते हैं Physical chemistry की। अब Physical chemistry बिल्कुल Physics जैसा ही है, तुम्हें कुछ भी वापस मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, तुम सब जानते हो जो जो Physics में अप्लाई हो रहा है सेम Physical chemistry में अप्लाई करना है तुम्हें, ठीक है। इसके बाद आते हैं Organic chemistry पे। अब Organic chemistry अगर तुम पहले फेस कर चुके हो, यानी तुमने इलेवंथ फेस की है, अब तुम ट्वेल्थ में हो, तो तुम्हें पता होगा कि Organic chemistry को रिवाइज करना कितना ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि ये काफ़ी वोलेटाइल सब्जेक्ट लगता है। ये मतलब मेरे सर तो ऐसा कहते थे Organic chemistry वाले कि अगर तुम एक हफ्ते भी Organic chemistry को रिवाइज ना करो तो तुम्हारा गेम ओवर, तुम सब कुछ भूल जाओगे उस हफ्ते के बाद। इसलिए Organic chemistry का revision काफ़ी ज़रूरी है, ठीक है। अब Daily revision में तो कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हें सभी पहले ही क्लियर कर चुका हूँ। इसके बाद Active recall पे आते हैं। Active recall में अब तुम्हें क्या करना है ना, Active recall में तुम्हें यहाँ पे नोट्स को अच्छे से रट्टा मारना पड़ेगा, ठीक है। क्या करना क्या है तुम्हें, सबसे पहले तो ना एक काम करना, जब तुम रोज का रोज पढ़ रहे हो, ठीक है, साथ में एनसीईआरटी पढ़ लेना। एनसीईआरटी पढ़ के अब आज के टाइम में मतलब कोई भी तुम टीचर ले लो, किसी भी कोचिंग का कोई भी टीचर हो, वो अगर तुम्हें Organic chemistry पढ़ा रहा है तो वो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो पूरी जो भी Organic chemistry की एनसीईआरटी है वो वहाँ पे कवर कर देता है। मोस्ट मोस्ट रिएक्शंस तो वो कवर कर ही देता है, ठीक है। इसके बाद भी कुछ पॉइंट्स रह जाते हैं जो एनसीईआरटी में स्पेसिफिकली दिए हुए हैं, कुछ फिजी कुछ फिजिकल जो भी प्रॉपर्टीज़ होती है उनसे रिलेटेड पॉइंट, थोड़े से कम इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स होते हैं, लेकिन वो तुम्हारे एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तुम्हें करना क्या है, एनसीईआरटी साथ के साथ पढ़ी और उन जो पॉइंट्स हैं उन्हीं को तुमने नोट्स में इंक्लूड कर लिया। इसके बाद अब एनसीईआरटी तुम्हें बार-बार पढ़ने की जरूरत ही नहीं, ठीक है। अब क्या करना है, अब तुम जब Active recall करोगे, Active recall में तुम्हें अपनी जो कॉपी है उसको बंद कर लेना है, अब जो जो तुम्हारे नोट्स में लिखा हुआ था उसको एज इट इज़ याद करने की कोशिश करो, उसको अपनी जो रफ कॉपी है उस पर लिखने की कोशिश करो। खासकर तुम्हें जो रिएक्शन है उससे इंपॉर्टेंट, उसके इंपॉर्टेंट क्या क्या चीज़ें हैं वो आनी चाहिए, जो उसके कुछ ऑर्डर्स होंगे तुम्हें बताए होंगे वो तुम्हें आने चाहिए। इस तरह से हर एक रिएक्शन को लिखना शुरू कर दो, ठीक है, और लाइन वाइज लिखो। इससे क्या होगा ना कि तुम्हारे जो नोट्स हैं वो तुम्हारे दिमाग में छप जाएंगे। अब तुम जैसे ही क्वेश्चन देखोगे ना तुम्हारे लिए बहुत आसान हो जाएगा कि ऐसा लग रहा है कि तुम बस चीटिंग करके लिख रहे हो कि तुम्हारे दिमाग में सारे नोट्स छपे हुए हैं, अब तुम बस वहाँ से देख रहे हो अच्छा इसका ये है इसका ये है, तो ये तुम आंसर लगा दोगे। इस तरह से revision करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है organic chemistry में, नहीं तो अगर तुम ऐसे से Passive recall कर रहे हो तुम चीज़ें भूल जाओगे, तुम्हें याद नहीं रहेंगी। इसके अलावा इसमें क्या शॉर्ट नोट्स बनाने की ज़रूरत है कि नहीं है, तो इसमें वैसे तो शॉर्ट नोट्स की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती। मैं तुम्हें रिकमेंड करूँगा तुम अपने नोट्स से ही सब कुछ revision करो, लेकिन तुम क्या कर सकते हो कि तुम्हारी जो भी रिएक्शंस हैं उनका सिर्फ नाम और उसमें जो मेन रिएक्शन है वो, वो लिख के और जो नेम्ड रिएक्शंस हैं इस तरह से उनके कुछ चार्ट्स बना सकते हो। इनको तुम Passive recall के लिए यूज़ कर सकते हो। अब Passive recall में कैसे करोगे, तुम्हारा जैसे ही अगले दिन Test है, तुमने क्या किया एक दिन पहले जो भी अपने जो भी रिएक्शंस हैं उनको एक बार ही देख लिया, ठीक है, ये हो जाएगा तुम्हारा Passive recall, और Test तो वापस वही सेम ही है, ठीक है। इसके बाद आते हैं Inorganic chemistry. अब Inorganic chemistry अगर तुम एक आधा चैप्टर भी उसका अटेंड कर चुके हो और तुमने पीवाईक्यूज देखे हैं तो तुम जानते होंगे कि inorganic chemistry is all about NCERT. तुम NCERT को कितने अच्छे से और कितनी बार रिवाइज करते हो वो मैटर करता है इसमें बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो इसमें करना क्या है तुम्हें, तुम्हें Daily revision का तो बताने की ज़रूरत नहीं है। फिर क्या करना है, जो Active recall है, Active recall में क्या करना है, Active recall में अपने जो नोट्स हैं उनको अच्छे से रिवाइज करो, लिख लिख के रिवाइज करो, ठीक है। जैसे तुमने organic chemistry में किया था वैसे ही यहाँ भी करना है, ठीक है। और 147 रूल के साथ ही करना है तुम्हें organic chemistry में भी और यहाँ भी, ठीक है, कि तुम्हारा चैप्टर कंप्लीट हुआ उसके अगले दिन फिर इस तरह से ही, ठीक है। इसके बाद जो NCERT है, NCERT में इसको, NCERT में इस बारी क्या करना है, NCERT में सुनो, ठीक है। सबसे पहले तो तुमने जैसे पढ़नी थी तुम्हारे क्लास के साथ साथ ही तुम्हारा जो चैप्टर चल रहा है उसके साथ साथ तुम NCERT पढ़ते गए। इसके बाद अब उसमें जो जो पॉइंट्स तुम्हें लगे कि तुम्हारे नोट्स में नहीं है उनको तुम हाईलाइट कर लो, ठीक है। अब यहाँ पे काफ़ी मुश्किल होगा तुम्हारे लिए क्योंकि इसमें बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं, उनको तुम अपनी जो नोट्स हैं उनमें नहीं डाल पाओगे। तो क्या कर लो कि एक ही कलर से या एक ही पेन वगैरह से तुम उसको हाईलाइट कर लो। अब क्या करना है तुम्हें, अब जब भी तुम 147 रूल लगा रहे हो तो क्या करना है, एक बारी तुमने नोट्स पढ़ा, नोट्स को तुमने Active recall से रिवाइज किया, जो NCERT है उसको तुम्हें Passive recall से रिवाइज करना है। क्या करना है, जैसे तुमने नोट्स पढ़े उसके बाद NCERT खोलो, NCERT में जो जो तुमने लाइंस टिक करी थी उन उनको उन उनको रिवाइज करते जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे तुम्हारा Active recall और Passive recall दोनों साथ में होगा, Passive recall NCERT के लिए, Active recall नोट्स के लिए, ठीक है।
इसके बाद टेस्ट में वापस सेम जिस तरह से तुम बाकी सब में करते आ रहे हो सेम वैसा ही, ठीक है। अब आए अगर हम बायो पे, तो बायो और inorganic chemistry का भी बिल्कुल सेम हिसाब है। बायो बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड होगी। एनसीईआरटी को तुम्हें जितनी बार पढ़ा है, जितने अच्छे से पढ़ा है, वो यहाँ भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है, ठीक है। तो इसको revision भी थोड़ा सा inorganic chemistry के तरह ही करना है, ठीक है। सबसे पहले Daily revision, Daily revision में साथ के साथ तुम्हें एनसीईआरटी भी अपनी जो भी डेली टॉपिक्स हो रहे हैं उनको करते रहना है, ठीक है। Active recall भी बिल्कुल inorganic chemistry की तरह है, पहले नोट्स पढ़े, नोट्स को तुमने एक्टिवली रिवाइज किया है, ठीक है, कॉपी बंद करके और खुद बोलते रहो, खुद बोलते रहो और फिर चेक करो कि तुम्हारे नोट्स में क्या तुमने छोड़ दिया, ठीक है। फिर पैसिव में आ जाओ, पैसिव में क्या करना है तुम्हें, एनसीईआरटी पढ़नी है। अब एनसीईआरटी में वही जो जो तुमने हाईलाइट लाइन करके रखी हैं उनको तुम पढ़ लिए, ठीक है। अब जब तुम्हें काफ़ी टाइम हो गया है ऐसा करते हुए और तुम्हें लग रहा है कि अब तुम्हें जो बाकी लाइन्स है उनको भी एक बार ही देख लेना चाहिए, तो एक बार ही पूरी एनसीईआरटी पढ़ लो जिस दिन तुम्हें टाइम मिले तब। इसके बाद वही टेस्ट और जो क्वेश्चन प्रैक्टिस है उसके थ्रू तुम्हें बार बार खुद को देखते रहना है कि तुमने जो पढ़ा है, जो तुमने रिवाइज़ किया है, वो तुम्हें सही में रिटेन रह भी रहा है या कि, या तुम उसे भूलते जा रहे हो, ठीक है। तो यही थी आज की वीडियो। आई होप कि तुम्हारे जो भी डाउट्स हों इस revision को लेके, revision किस तरह से करना चाहिए, क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड करनी चाहिए, वो सब यहाँ पे क्लियर हो गए हों। अ, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.